Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team and I hope कि आपकी जो एग्जाम की Preparation है काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। तो मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ do as directed के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और ये है पार्ट फाइव। इससे पहले मैंने part one, part two, part three and part four लाए हुए थे। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिए हुए हैं, आप जा करके देख सकते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है who did this, change into passive voice. Passive voice में चेंज करना है, यानी ये जो सेंटेंस है ये क्वेश्चन वाला है और ये कौन से टेंस का सेंटेंस है, ये है पास्ट इंडेफिनिट टेंस का। और पास्ट इंडेफिनिट में यदि हम एक्टिव से पैसिव में चेंज करते हैं तब हम कौन से हेल्पिंग वर्ब का यूज करते हैं, तो हम वॉज का यूज करते हैं और वर का यूज करते हैं। अब वॉज का यूज किसके साथ करते हैं, तो वॉज का use I, he, she, it और वन सब्जेक्ट के साथ करते हैं। और वर का यूज, अ, किसके साथ करते हैं, तो वी, यू, दे और वन प्लस सब्जेक्ट, यानी एक से ज्यादा सब्जेक्ट के साथ हम वर का यूज करते हैं। और यहाँ पे देखिए जो दिस है ये सिंगुलर है, सिंगुलर है और दिस का जो प्लूरल होता है वो होता है दीज। वैसे ही दैट की यदि हम बात करें तो दैट सिंगुलर है और इसका जो प्लूरल होता है वो है दोज। यानी सिंपल सी बात है कि दिस और दैट के साथ वॉज का यूज करेंगे और these and those के साथ वर का यूज करेंगे। अब देखिए जो सेंटेंस है वो कैसे और किस तरह से है। तो जो सेंटेंस है उसमें कहा गया है who did this, इसने, इसे किसने किया, इसे किसने किया। जैसे यहाँ पे मैं लिखूंगा राम did this, यदि मैं लिखता हूँ यहाँ पे राम did this तो राम ने इसे किया, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है कि यहाँ पे जो सब्जेक्ट की जगह पे है वो कौन है, हु है, और वर्ब की जगह पे ये वर्ब है डिड, जो कि वर्ब की सेकंड फॉर्म है, ये किसकी जगह पे है, this object की जगह पे। तो पैसिव वॉइस में हम जो है अलग तरीके से लिखते हैं, जैसे ऑब्जेक्ट को पहले लिखते थे, वर्ब को बीच में लिखते थे, फिर सब्जेक्ट को लास्ट में लिखते थे। लेकिन ये क्वेश्चन वाला है तो ये थोड़ा से अलग है। तो इसके बनाने के तरीके अलग-अलग हैं, दो तरीके हैं और दोनों तरीकों के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो एक तरीका ये है कि जिसमें हम बाई का यूज़ करेंगे, बाई का यूज़ हम शुरू में ही करेंगे, बाई और यहाँ पे लिखेंगे हुम, बाय हुम। उसके बाद हेल्पिंग वर्ब, ये जो दिस है, दिस है तो दिस के साथ क्या आएगा, वॉज, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, वॉज। तो बाय हुम वॉज, फिर लिखेंगे दिस, यानी जो ऑब्जेक्ट की जगह पे है वो दिस। उसके बाद फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, और कोई भी पैसिव वॉइस रहे, पैसिव वॉइस में हम हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करते हैं, चाहे कोई भी सेंटेंस रहे। तो यहाँ पे वर्ब की third form done, do, did and done. तो by whom was this done, और यहाँ पे क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन वाला है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं कि यह जो काम है, यह जो है वो किसके द्वारा किया गया। एक तरीका और है जिसमें हम लिखेंगे हु का यूज करेंगे, हु, उसके बाद क्या लिखेंगे, helping verb was, who was, फिर यहाँ पे लिखेंगे दिस, उसके बाद क्या लिखेंगे डन, और लास्ट में लिखेंगे बाय। तो ये दो तरीके हैं, दो तरीकों का यूज करके आप लिख सकते हैं। एक है by whom was this done और who was this done by. तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत ही आसान है, ऐसे ही आपको लिखना है। बस यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब है, ये हेल्पिंग वर्ब डिपेंड करेगा इसके अकॉर्डिंग, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है। यहाँ पे यदि दीज होता, यानी एक से ज़्यादा, जैसे वन प्लस सब्जेक्ट होते, तब की कंडीशन में हम यहाँ पे वर का यूज़ करते। यदि प्रेजेंट टेंस की बात रहती तो प्रेजेंट में, यानी प्रेजेंट इंडेफिनिट की बात रहती तो हम किसका यूज़ करते, इज एम आर का यूज़ करते। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है। प्रेजेंट, प्रेजेंट टेंस है तो इज एम आर का यूज़ करेंगे, और पास्ट है, पास्ट इंडेफिनिट, तो वॉज वर का यूज़ करते हैं। किसके अकॉर्डिंग, इस ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो इसी को आपको याद रखनी है। Now let's see the next question. Our next question is, this is the path he came by this path. Join the sentences using a relative clause. एक रिलेटिव क्लॉज का यूज करके हमें सेंटेंस को ज्वाइन करना है। दो सेंटेंसेस दिए हुए हैं। अब रिलेटिव क्लॉज का यूज करके यदि हम सेंटेंसेस को ऐड कर दें तो कुछ कुछ वर्ड्स का हम यूज करते हैं, जैसे दैट का यूज करते हैं, हु का यूज करते हैं, वेयर का यूज करते हैं, बाय विच का यूज करते हैं, वेयर का यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो, जो आपको अप्रोप्रिएट लगे उसका आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, दिस इज द पथ, यह पथ है, ही केम बाय दिस पथ, वह इस पथ के द्वारा, इस पाथ के द्वारा, इस रास्ते के द्वारा आया। तो इसी को यदि हम जोड़ करके बोलेंगे तो हिंदी में क्या बोलेंगे, ये वही पथ है जिसके द्वारा या जिससे होकर के वो आया, ऐसा हम बोलेंगे। तो उसी को आपको लिखना है। तो आपका जो आंसर हो जाएगा वो इस तरह से हो जाएगा, this is the path by which, यानी जिसके द्वारा या जिससे, he came, by which he came. तो इस तरह से आप लिख सकते हैं ऐड करके, this is the path by which he came. इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. He said to me please do not disturb me. उसने मुझसे कहा, उसने मुझसे कहा please do not disturb me, please कृपया मुझे डिस्टर्ब मत करो। इसमें क्या करना है, change the narration, narration change करना है। ये डायरेक्ट, डायरेक्ट नरेशन में है, यानी डायरेक्ट स्पीच में है, इसे इनडायरेक्ट स्पीच में हमें चेंज करना है। डायरेक्ट क्या होता है, डायरेक्ट मीन्स उसी के डायलॉग को सेम टू सेम कहना, सेम डायलॉग मारना, वो होता है डायरेक्ट, और अपने शब्दों में कहना वो होता है इनडायरेक्ट। तो उसने मुझसे कहा, क्या कहा कि, अ, please do not disturb me, मुझे डिस्टर्ब मत करो। अब ये उसके शब्द है, अब मैं अपने शब्दों में कहूँगा तो कैसे कहूँगा, उसने मुझसे प्रार्थना की, उसने मुझसे रिक्वेस्ट किया कि मैं उसे डिस्टर्ब न करूं, ठीक है। तो ऐसा हमें चेंज करना है। तो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे ही, अब जो सैड टू है उसकी जगह पे क्या लिखेंगे, रिक्वेस्टेड, क्यों? क्योंकि उसने मुझसे रिक्वेस्ट की, प्रार्थना की, तो ही रिक्वेस्टेड मी, उसने मुझसे प्रार्थना की। क्या प्रार्थना की? Please do not disturb me, कि मैं उसे डिस्टर्ब न करूं। किसे? उसे डिस्टर्ब न करूं। तो यहाँ पे हो जाएगा ही रिक्वेस्टेड मी, उसके बाद नॉट लिखेंगे, नॉट टू, उसके बाद नॉट टू के बाद लिखेंगे डिस्टर्ब, यहाँ पे लिखेंगे डिस्टर्ब, डिस्टर्ब। अब यहाँ पे मी नहीं आएगा, क्या आ जाएगा? डिस्टर्ब हिम आ जाएगा, कि मैं उसे डिस्टर्ब न करूं। आप समझ सकते हैं ना, हिंदी को समझना है आपको। He requested me not to disturb him, उसने मुझसे प्रार्थना की कि मैं उसे डिस्टर्ब न करूं। तो इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा। Now let's see the next question. The farmers are ploughing the field, make a question with what. What का यूज करके हमें क्वेश्चन बनाना है, तो व्हाट का यूज करना है, उसके बाद अपने अकॉर्डिंग हमें क्वेश्चन बनाने हैं। यहाँ पे देखिए ये जो, अ, सेंटेंस है, कौन सा सेंटेंस है? ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे हम व्हाट का यूज करेंगे, तो यहाँ पे हम लिखेंगे व्हाट। उसके बाद ये जो फार्मर्स है, सब्जेक्ट है, वो कितने हैं? एक से ज्यादा है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे आर, व्हाट आर. उसके बाद the farmers, the farmers, what are the farmers. उसके बाद क्या लिखेंगे? यहाँ पे हम लिख सकते हैं डूइंग, और ये क्वेश्चन वाला है तो क्वेश्चन मार्क यहाँ पे हम लगा देंगे। तो यहाँ जो सेंटेंस है उसमें क्या कहा जा रहा है? The farmers are ploughing the field. जो फार्मर्स है वो फील्ड की, जमीन की जुताई कर रहे हैं। तो यहाँ पे व्हाट का यूज करेंगे तो क्या कहेंगे कि जो फार्मर्स है वो क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमारा सेंटेंस हो जाएगा। या हम ऐसा भी बना सकते हैं what are the farmers ploughing, यानी जो फार्मर्स है वो किसकी जुताई कर रहे हैं, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। डूइंग की जगह पे हम लिख सकते हैं what are the farmers ploughing. Okay, now let's see the next question. She did not keep her promise, change the voice, voice change करना है। She did not keep her promise. तो यदि आपको दिक्कत हो रही है तो आप सबसे पहले इसका जो है, अ, पॉजिटिव को पहले बना करके देखिए कि शी केप्ट हर प्रॉमिस, उसके बाद फिर आप नेगेटिव चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वॉइस चेंज करना है, सबसे पहले देखना है ये पास्ट डेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, और पास्ट डेफिनिट टेंस में हम किसका यूज करते हैं, वॉज एंड वर का यूज करते हैं। अब देखिए इसके अकॉर्डिंग हमें चेंज करना है। तो देखिए she did not keep her promise, ये हमारा सब्जेक्ट और ये वाला जो भाग है वर्ब, और हर प्रॉमिस ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे ये नेगेटिव सेंटेंस है तो नेगेटिव लिखेंगे, बस नॉट बस लिखेंगे, ज़्यादा कुछ अंतर नहीं रहेगा। तो ऑब्जेक्ट पहले लिखेंगे हर प्रॉमिस, हर प्रॉमिस पहले लिखेंगे, हर प्रॉमिस। अब ये जो प्रॉमिस है कितने हैं, एक है, इट मीन्स वॉज या फिर वर, क्या आएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा वॉज। और ये नेगेटिव है, नेगेटिव है तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, not, not. Her promise was not. अब ये जो कीप है, कीप की जो थर्ड फॉर्म होती है वो क्या होती है, केप्ट होती है। Second and third form same, keep kept kept. तो यहाँ पे हम लिखेंगे केप्ट, वर्ब की थर्ड फॉर्म। उसके बाद किसके द्वारा, सी, यहाँ पे लिखेंगे बाय, और सी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा। जैसे आई का मी, वी का अस, यू का यू ही रहता है, सी का हर हो जाता है, ही का हिम हो जाता है, वैसे। तो her promise was not kept by her, इस तरह से हमारा आंसर हो जाएगा। इसी तरह से आप बना सकते हैं, तो ज़्यादा कठिन नहीं है, बहुत ही सिंपल है। यदि ये प्रॉमिसेस रहता, बहुत सारी प्रॉमिस रहती, तब किस सेंस में यहाँ पे हम क्या लिखते, वर लिखते। इस तरह से आप लिख सकते हैं। आई होप कि आप समझ गए कैसे आप एक्टिव से पैसिव में चेंज कर सकते हैं। Now let's see the next question, and our next question is people not throw waste on the road. यहाँ पे पूछा जा, अ, कहा जा रहा है जो लोग हैं वो, अ, not throw waste on the road. यहाँ पे क्या आ जाएगा, helping verb, fill in the blanks with the word given in the bracket, may, should, will, इनमें से कौन सा अप्रोप्रिएट होगा। तो यहाँ पे देखिए मे का यूज़ करेंगे तो मे का यूज़ हम, अ, जो है रिक्वेस्ट करने के लिए करते हैं, जैसे मे आई कम इन सर करके बोलते हो ना, तो मे का यूज़ रिक्वेस्ट के लिए करते हैं, परमिशन लेने के लिए करते हैं। और मे का यूज़ शायद, शायद बताने के लिए, जैसे बारिश हो सकती है, इट मे रेन, यानी संभावना व्यक्त करने के लिए। शुड का यूज़ चाहिए के सेंस में होता है, सलाह के सेंस में होता है, या तुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए, तुम्हें अच्छे से मेहनत करनी चाहिए, इस तरह से सलाह कर देने के लिए, है ना। और विल का यूज़ हम एक हेल्पिंग वर्ब की तरह करते हैं, जैसे, अ, फ्यूचर, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पीपल, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, should not throw waste on the road. जो लोग हैं, लोग हैं उनको रोड पे वेस्ट को नहीं फेंकना चाहिए। तो यहाँ पे यही जो है ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा, मे नहीं होगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा आंसर, शुड आ जाएगा। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। विल ये तो सिंपल हो जाएगा, मे संभावना व्यक्त करने के लिए या फिर परमिशन लेने के सेंस में होता है, तो इस तरह से शुड जो है ज़्यादा अप्रोप्रिएट है। Now let's see the next question, he stays here, I am happy. Combine the sentence using as long as. As long as का यूज करके, अ, जो सेंटेंस है, दोनों सेंटेंस उनको कंबाइन करना है। He stays, uh, here, I am happy, तो इसे हम अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं। एज सुन एज का यूज सेंटेंस के शुरू में लिख करके या फिर बीच में लिख करके। तो एक तरीका मैं बता रहा हूँ, जैसे ही स्टेज हियर, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा ही, uh, sorry as long as, as long as he stays here, उसके बाद हम लिखेंगे कॉमा, उसके बाद as it is I am happy. ये हो जाएगा हमारा answer. As long as he stays here I am happy. As long as का यूज हम इफ की जगह पे भी कर सकते हैं, नहीं इफ का यूज करें चाहे एज लॉन्ग एज का यूज करें, दोनों का जो सेंस होता है वो लगभग सेम ही होता है। इट मीन्स यहाँ पे क्या, क्या कहा जा रहा है हिंदी में यदि समझे तो, ही स्टेज हियर, वो यहाँ ठहरता है, आई एम हैप्पी, मैं खुश रहता हूँ या मैं खुश हूँ। तो यदि मैं एज लॉन्ग एज का यूज किया तो क्या हुआ, as long as he stays here, जब तक, जब तक कि, जब तक कि वह ठहरता है, जब तक कि वो यहाँ रुकता है, ठहरता है, मैं खुश रहता हूँ। या फिर इसी को हम ऐसा भी तो बोल सकते हैं जैसे एज लॉन्ग एज का यूज यदि हम बीच में करें कि ही स्टेज हियर, वो यहाँ ठहरता है, as long as I am happy, यानी जब तक मैं खुश रहता हूँ तब तक वो ठहरता है, या जब तक वो ठहरता है तब तक मैं खुश रहता हूँ। तो दोनों तरीका आप आजमा सकते हैं, दोनों ही सही हैं। बस आपको याद रखनी कि एज लॉन्ग एज का यूज़ आप शुरू में करते हैं तब आप यहाँ पे कॉमा लगाते हैं, और यदि आप ऐसे लिखेंगे कि ही स्टेज हियर, उसके बाद एज लॉन्ग एज, है ना, he stays here as long as I am happy, तब के कंडीशन में आपको कॉमा लगाने की जरूरत नहीं है। आप समझ गए ना कि कौन कौन से कंडीशन कैसे आप यूज कर सकते हैं एज लॉन्ग एज का। एक तो ये हो गया और दूसरा ये होगा कि इसको आप पहले लिखेंगे, ठीक है, ये जो सेंटेंस है उसको पहले लिखेंगे, he stays here as long as I am happy. Okay, now let's see the next question. He is too old to swim, rewrite the sentence using so that. So that का यूज करके सेंटेंस को लिखना है। He is too old to swim, यहाँ पे कहा जा रहा है कि वो स्विम करने के लिए यानी तैरने के लिए काफी वृद्ध है, यानी वो इतना वृद्ध है कि वो तैर नहीं सकता है। तो सो that का यूज करना है तो आप आसानी से कर सकते हैं। ही इज टू के जगह पे so, he is so old, वो इतना वृद्ध है। उसके बाद क्या लिखेंगे, दैट, कि वह, दैट ही, उसके बाद कैन नॉट का यूज करेंगे, can not, that he can not swim, फिर यहाँ पे हम लिख देंगे स्विम। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं वो इतना वृद्ध है, he is so old that he can not swim, कि वो इतना वृद्ध है कि वो स्विम नहीं कर सकता। Now let's see the next question. Have you come to see me? Change the simple sentences into complex sentences. Simple sentence में है, इसे हमें कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में चेंज करना है, ठीक है। Change the simple sentence into complex. तो यदि सिंपल सेंटेंस को हमें कॉम्प्लेक्स में, कॉम्प्लेक्स मीन्स क्या होता है, मिश्रित वाक्य। मिश्रित वाक्य इट मीन्स जिसमें एक जो, अ, पार्ट है, एक जो क्लॉज है, एक क्लॉज होना चाहिए आपका इंडिपेंडेंट और एक जो क्लॉज है वो डिपेंडेंट होना चाहिए, यानी सबऑर्डिनेट क्लॉज होना चाहिए। यानी इंडिपेंडेंट क्लॉज एक है और इससे ऐड होना चाहिए एक और जो क्लॉज है वो, यानी जुड़ा होना चाहिए, यानी उस पर, उससे रिलेटेड होना चाहिए, परतंत्र होना चाहिए। तो इस तरह से हमें बनाना है। Have you come to see me, तो have you come to see me यानी यदि हिंदी में यदि इसका मीनिंग देखा जाए तो क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या तुम, अ, मुझे देखने के लिए, मुझसे मिलने के लिए आए हो, इस तरह से have you come to see me. तो इसे हम अलग-अलग तरीके से बना सकते हैं। एक तरीका मैं बता रहा हूँ, have you come to see me. तो यहाँ पे देखिए have you come, have you come, क्या तुम आए हुए हो या क्या तुम आ चुके हो। सो that, यहाँ पे हम लिख सकते हैं सो that का यूज करके, सो that you can या you may, दोनों का यूज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ you may, you may see me, इस तरह से। Have you come, have you come क्या है, ये क्या है, have you come independent clause है। Have you come, क्या तुम आ गए हो या क्या तुम आ चुके हो, ये। अब इससे रिलेटेड डिपेंडेंट क्लॉज या सबऑर्डिनेट क्लॉज है, so that you may see me, ताकि तुम मुझे देख सको। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। Have you come, क्या तुम आए हुए हो, सो that you may या you can see मी। तो इस तरह से आप जो है बना सकते हैं। यानी कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में आपको चेंज करना है तो कई सारे तरीके हो सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग जो आपको आसान लगे उसके अकॉर्डिंग आप बना सकते हो। एक तरीका और क्या है, have you come to, to की जगह पे देखिए have you come लिखेंगे, have you come यहाँ पे मैं लिख देता हूँ have you come, यहाँ पे लिख सकते हैं फॉर, और टू सी की जगह पे क्या लिखेंगे, सीइंग लिखेंगे यहाँ पे, फॉर सीइंग मी। तो इस तरह से भी आप लिख सकते हैं। तो ये आपका क्या हो गया, इंडिपेंडेंट, और इससे रिलेटेड क्या है, ये डिपेंडेंट क्लॉज। तो इस तरह से हम कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बना सकते हैं। Have you come for seeing me. Now let's see the next question. Our next question is, as soon as he agreed to marry him, she began to have serious doubts. अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखिए एज सुन एज की जगह पे नो सुनर देन का यूज करना है। अब नो सुनर से रिलेटेड मैंने और भी जितने भी पार्ट्स हैं do as directed के उनमें एकदम डिटेल से समझाया हुआ है और आज भी मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए ये जो सेंटेंस है ये कौन से टेंस का है, as soon as she agreed to marry him, जैसे ही वह उससे शादी करने के लिए अग्री हुई, रेडी हुई, तैयार हुई, यानी अग्री हुई, ओके, मानी, she began to have serious doubts, उसे क्या होने लगे, सीरियस डाउट्स होने लगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम जो है नो सुनर देन का यूज करेंगे तो जो कहने का जो सेंस होगा ना हिंदी का वो लगभग सेम ही रहेगा।
बस आपको एज सुन एज की जगह पे नो सुनर एंड देन का यूज करना है। तो यहाँ पे एज सुन एज की जगह पे क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे नो सुनर लिखेंगे पहले, नो सुनर, ये हमने लिख दिया नो सुनर। और ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस है, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम किसका यूज़ करते हैं, जैसे नेगेटिव बनाना हो या इंट्रोगेटिव बनाना हो तो हम किसका यूज़ करते हैं, डीड का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे हम किसका यूज़ करेंगे, डीड का यूज़ करेंगे। अब देखिए नो सुनर डीड, उसके बाद फिर सब्जेक्ट लिखेंगे सी। अब ये जो अग्री है ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है और पास्ट इंडेफिनिट टेंस में हम जैसे नेगेटिव या इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अग्री, तो यहाँ पे हम लिखेंगे agree. Okay, no sooner did she agree. उसके बाद टू मैरी हिम को हम आगे एज इट इज लिख देंगे, agree to marry him. Okay, अब ये जो कॉमा है, यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, अब कॉमा को हमें रिमूव करना है और उसकी जगह पे क्या लिखना है, देन लिखना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे देन, देन। उसके बाद बाकी का जो, जो वर्ड्स है, बाकी जितने भी वर्ड्स है उसको एज इट इज लिख देना है। तो देखिए मैं बाकी का सेम लिख रहा हूँ, then she begin, begin to have, to have serious doubts, ऐसे ही आपको सेम लिख देना है, सीरियस डाउट्स। तो ये आपका आंसर हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। तो as soon as he agreed to marry him, she began to have serious doubts, इसका हो जाएगा no sooner did she agree to marry him than she began to have serious doubts. तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। ऐसे ही आपको लिखना है, बस आपको ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो सेंटेंस है ये कौन से टेंस का जो सेंटेंस है, कौन से टेंस का सेंटेंस है। यदि ये पास्ट परफेक्ट टेंस होता तो पास्ट परफेक्ट टेंस में हम हैड का यूज़ करते और वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज़ करते। प्रेजेंट टेंस की यदि बात रहती तो प्रेजेंट टेंस में हम डू या फिर डज का यूज़ करते, उसके बाद फिर प्रेजेंट टेंस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते। तो इस तरह से आप जो है सेंटेंसेस को बड़ी ही आसानी से बना सकते हैं। तो डू एज डायरेक्टेड के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन क्वेश्चंस का आप बार बार प्रैक्टिस करिए, बार बार बनाते रहिए और सफलता आपको मिलेगी। आप प्रयास करना मत भूलिए, प्रयास करते रहिए। मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद एंड बेस्ट ऑफ लक।